मदर्सों को जलाए मुसल्मानों की पवित्र किताब है कुरान एक कुरान नहीं 1400 कुराने जली है मतलब उस सालों की दुकान आज तक कभी उसके बगल पड़ोसी दुकानदार से कभी समझे कि तू तू मैं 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 नहीं हुआ और उसको लड़वाने के लिए कैसी राजनी थी उसको लड़वाने के लिए उसके दुकान को जलाएगे उसके अंदर नफरत पैदा करने के लिए कि हिंदू के लिए नफरत पैदा हो मुसलिम के लिए मुसलिम के मन में दस दुकानों के बीच में एक मुस्लिम की दुकान को जलाया दुकान जल लहा था जलाने वाला के मन में क्या था समझ में नहीं आया कि दस हिंदू भाई की दुकान उसमें एक मुस्लिम की दुकान सब शराब की बॉटल एक लिटर की शराब की बॉटल पाणट पाणट सो लिटर के शराब की बोटल अब अंदाजा लगाए कि ये शराब की बोटल किस पेट्रॉल पंप से आई किस ने और्गणाईज किया यह सारा चीज लेकिन पत्थर चलाने वाला कोई बंगलादेशी भी हो सकता है कुर्ता प्रिजामा पहन का आग जलाने वाला कोई बाहर का भी लोग हो सकता है ग्राउन पर वो कह रहे थे कि अगर शायद हो सकता था कि जान देना पड़े ना, तो इनकी बहु बेटी के लिए हम जान दे देते हैं, क्योंकि वकील साहइब को अपना मामा कहते हैं, एक हिंदू भाई, मुस्लिम वकील साहइब को अपना मामा कहते हैं, बच्पन इनके आंगर में गुजरा है, वो विखार शरीफ में कोई हिंदू खत्रे में नहीं है और कोई मुसल्मान कोई अपने पडूसी हिंदू से डर नहीं है आज भी जैसे कल रह रहे तो वो इसी आज रह रहे है राम नम्वी के जुलूस के दौरान हिंसक जड़प हुई और उसमें कई मकान जल गए कई लोगों का अश्याना उजड़ गया कई जगा पर इतने ज़ादा बड़े नुकसानात हुए कि उसका आकलन करना मुश्किल है जिस पर गुजरती है वही समझता है किसी का घर उजड़ा किसी का मकान उजड़ गया किसी का सब कुछ उजड़ गया बहुत सारी चीज़े आपने देखे होगी सरकार के अपने दावे हैं विपक्ष का अपना इल्जाम है लेकिन ग्राउंड जीरो पर जो पतरकार पहुँचे उनकी आखे नम हो गई सारी चीज़े थी सब कुछ था लेकिन इनसानियत नहीं थी उसी में से एक हमारे मित्र हैं पतरकार हैं और अमान मलिक जब वहां पहुँचते हैं तो जो रिपोर्ट थी जो दास्तान थी वो देखने के बाद इनके आखे बर आई आप जब वहां पहुचे तो उम्मीद थी लोगों की कि उम्मीद खतम हो गई थी या आपको लगा कि इनसानियत अब बची ही नहीं धर्म के नाम पर सब कुछ लोगों ने लूट लिया बिलकुल इनसानियत तो वहां दिखने के लिए नहीं मिला लेकिन जब वहां गये मेरे जिंदगी का ये पहला दंगा और पहली बार मैंने ऐसा ग्राउंड रिपोर्ट किया दुकाने जल रही थी मकान जल लहा था हिंदू भाई का भी दुकान था मुसलिम भाई का भी दु बटा रहा था लेकिन उसको भी किसी हिंदू के महले में हिंदू ने बचाया तो धूनने पर इंसानियत देखा टीवी पर जो देखाया जाता है वो कुछ और है जमीनी हकीकत कुछ और है सिमाब भाई मेरी जिंदगी का ये पहला मंजर और पहला दंगा मैंने कभी ऐसा दं हिंदू भाई की दुकान उसमें एक मुस्लिम की दुकान भाई चारे को खत्व करने की एक अच्छे मिसाल है मतलब सौ दुकान के बीच में एक मुस्लिम की दुकान थी उसको जलाया है बाकि सब बची हुई थी बाकि सब बची हुई थी मतलब उस सालों की दुकान आस तक क अभी समझे कि तू तू मैं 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 नहीं हुआ और उसको लड़वाने के लिए कैसी राजनीती उसको लड़वाने के लिए उसके दुकान को जलाएगे उसके अंदर नफरत पैदा करने के लिए कि हिंदू के लिए नफरत पैदा हो मुसलिम के लिए मुसलिम के मन में दस दु पुराने जली हैं, वहां के पेशिमाम रोने लगें लिपट के हम आपको क्या बता है, रोने लगें, उनको बस था कि बोल रहे थे कि तीन लड़की क्या करती, तीन कॉंस्टेबल क्या करती, वो भीड 500 का भीड शायद उस भीड में अपने अंदर दपूश लेता वो लोग, वो लोग भाग गई बच्ची, जो तीन कॉंस्टेबल थी, एक कॉंस्टेबल जो शायद पैर से उनका ठीक से चला नहीं जा रहा था, वो क्या लड़ते, इन दंगाईों से क्या लड़ते, एक चीज अमान साहब, जो वक्त चुना गया, राम नवी और रमजान, दोनों तर है, तो पूरी प्लानिंग नहीं होगी? जली होगी, उनके लोगों, अब आपके उपर पत्थर चलेगा, तो हम गुस्सा नहीं करेंगे, लेकिन पत्थर चलाने वाला कोई बंगला देशी भी हो सकता है, कुर्ता प्रिजामा पहन का, आग जलाने वाला कोई बाहर का भी लोग हो सकता है, वहां के लोग, लोकल जो आदमी अपनी दुकान को बजा रहा था, उसमें कुछ हिंदू भाई भी थे, जो उनके दुकान को बजाने का सब्सक्राइब लोग, वकील साहब, वो रिपोर्ट हमने देखी आपकी वकील साहब बली, जो भी देखेगा वो रो देगा, सरफराज मलिक, वो वाहिद एक घर, सिर्फ एक घर हिंदू के महले में, उस घर में पिट्रॉल बम फेका गया, लेकिन उनके घर में उनकी बच्चेयों पर आज तक नहीं आने दिया, किस ने? हिंदू महिला ने, हिंदू पडोसी ने, हिंदू भाई ने, आज तक आने नहीं दिया, और वो लोग ठान लिये थे, आफ कैमरा, बहुत लोग तो अन कैमरा नहीं कह पाते, यही तो कहते कि ग्राउंड रिपोर्ट की हकीकत कुछ और होती है, ग्राउंड पर वो कह रहे थे हैं, बचपन उनके आगन में गुजरा है, उनके आगन में खेले हैं, हम कैसे अपने आग के सामने जलने दे सकते हैं, पांच सो की मौब में वो अकेला, वो महिला, जो छत पर से आवाज लगा रही थी, वो मेरे इतना नौजवान लड़का सामने खड़ा हो गया, उस भीड दे रहा था, तो वो ना हिंदो हो सकते हैं और ना मुस्लिम हो सकते हैं, अरून महता जी की दुकान जली, उनकी मा के अस्थी को, उन्होंने अस्थी के एक मूर्ती बना कर रखा तो उनके अस्थी पर भी बं फिका गया, जो समाधी से नसका इंसानियत होगी, मरा हुआ आद काफिर लोगों काम है मुस्लिम कौम काफिर नहीं है हिंदू भाई काफिर नहीं है हकीकत कुछ और है और एक भी हिंदू प्लाइन नहीं किया भ्यार शरीफ से एक भी हिंदू नहीं प्लाइन किया है अफवा है मैं मैं बता रहा हूं कि मैं रोजे में था मुझे नेट नहीं म बैठा दियों बैठ के जब तक आपको जरूरते भीजिए हमको दो डर नहीं लगा हिंदू महले में ग्राउंड रिपोर्ट करने में नफरत इतनी होती तो मुसल्मान के नाम पर किसी को भी कटल कर देते हैं कि आप देखा है पहला तजर्बा करा रहा है कि किया तो गया था किया था वाले इंसानियत को मारने के लिए शैतानियत वाला प्लान चाहिए था किसी ने तो किया यह सरा सिस्टेमाटिक इफ्तार के वक्षुरू करना और चुन-चुन करके जो माइडरी का घर था मजीदें थ प्रसाशन की बहुत बड़ी चूप बहुत बड़ी गलती कहिए आप साथ हजार की संक्या में हिंदू भाई शोबा यातरा निकाल ने आपकी नाकामी है कि उनके उपर पत्थर चला आपने ड्रोन कैमरा का इस्तमाल क्यों नहीं किया अभी इफ्तार पार्टी हो जाए किसी मंतराले किसी मुख मंतरी की हाँ तो आप ड्रोन कैमरा का इस्तमाल करिएगा जगा जगा पर पुलिस और सुरक्षा कर में आप तैनात करिएगा एक आम आदमी की जान की कीमत नहीं है यही आम आदमी ना मुख मंतरी बनाता है यही आम आदमी ना आपको डिप्टी सीम बना तो इसकी जान की कीमत नहीं है, इसके लिए कोई ड्रोन कैमरा नहीं, वो तीन महिला पुलिस कल में क्या कर सकती थी, गोली चलाने से पहले, और जब आग लग गया तो बुझाने से क्या फायदा, पांच लाक रुपया में किसका घर बन जाएगा, पांच लाक में किसकी बेट पांच लाक में किसकी मजजिदे बन जाएगी, पांच लाक में कितन कुरान जली हुए, कुरान क्या आप ठीक कर पाएंगे, नहीं कर पाएंगे, ये नफरत की राजनीती इस देश की भाईचारी की बुनियात को खत्म कर देगी, इस नफरत की राजनीती, और ये लोग इं पहले मैंने किया रिपोर्टिंग उसके बाद वह पहुंचती हैं मैं साइड में खड़ा होता हूं मैं देखता हूं कि वह क्या कर रही थी और मैंने पूरा रिपोर्टिंग उनका देखा सिर्फ नफ symmetry और वहां से कुछ दूर की दूरी पर मज्जिद अजिजिया मदर्सा ठाठ वहा से कुछ दूरी पर लहरी थाना के सामने मुस्लिम भाई का दुकान था, वहाँ से कुछ दूरी पर मुरारपुर मस्जित था, अरे वहाँ नहीं जाते तो मलिक जी के मकान के हाँ चले जाते, वहाँ तो हिंदू भाई ने बचाया था घर, वो कहीं नहीं जाते, मकसद नहीं है, मकसद नहीं था इन लोगों का महबद, यह जो पतरकार है जो बड़े बड़े चैनल नीज एटीन और जी की बात कर रहे हैं आप उसका खुलासा बिहार पुलिस ने किया है रिपोर्ट कल छपी एजानिक भासकर में कि ये जो तीन चार एजन्टे पर वो लोग काम कर रहे थे पहली बात की भाई इस घर से प्लाइन कर गया वो घर शु समझ में नहीं आता है कि इनका जमीर कब जागेगा इनके बच्चे विदेश में पढ़ेंगे इस देश में नहीं आएंगे क्या अरे ठीक है आपके बच्चे विदेश में जाके ऑक्सवर्ड उनिवर्सिटी में पढ़ते होंगे लेकिन हमारे बच्चों को सुकुन से रहन गाप के और इनके आंकों हमारे आंकों पर पट्टी डाल दिया जाएगा और उस पर नफरत सिर्फ नफरत एक दूसरे के लिए अच्छा किया कि उस सुबह यादरा में जितने लोग शामिल थे वो जादा तर 16, 17, 15, 18, 20 साल के बच्चे थे और यह जो परंपरा है और उसमें दो जात के सबसे जादे युवक का नाम आ रहा है एक यादव और एक पासवान आप बताईए कि एसी में बैट करके हिंदू खत्रा में बदा करके मैसेज उसको कर देता है और वो पिछली जाती का दलित समाज का बच्चा एसी एस्टी का बच्चा जा करके मस्जीद के बाली देता है अब दंगा भड़कता है उसकी मा थाना के सामने रूती है कि एक दिन ठेला नहीं चलागा तो मर जाएंगे अब बता रहा हूं ना कि किसी भी तरीके से उनके बच्चों को जल से बाहर निकाल दिया जाए यह मनजर था इसलिए मदर्सा जलाया गया इसलिए मदर्सा जलाया गया और यह नया चीज नहीं है जो लोग जिनको फायदा होता है ने इस चीज से वो मलाई खा रहे है और वो पुराना साल repeat करना चाहरे हैं बिहार में भी और ये TV चैनल उपर जो बैठे है न मैं कह रहा हूँ कि अगर कहीं भी दंगा हो ना तो इंटरनेट बंद कर रहे हैं तो सेटलाइट भी बंद कर दें देखना बंद करिये आप लोग TV को देखना बंद करिये मत मानि हम लोग को पत्रकार हम लोग यूटूबर हैं सच देखानी के लिए हमको किसी डिगरियो सर्टिफिकट का जरुवत नहीं है लेकिन जो सच है वो कहेंगे कहेंगे दिखाएंगे सच बिहार शरीफ में कोई हिंदू खत्रे में नहीं है और कोई मु मुसल्मान भाई खारीद रहा है लेकिन हकीकत है ना अब बता है तो पहले से पलान तो रहा होगा जलाना है उसको अब मदरसा बिहार गवर्मेंट का है किसी का प्राइवेट भी नहीं है हिंदुस्तान की आजादी में उस मदरसे में ऐसे से पढ़े लिखे उसका बड़ा योगदान है बिहार बोर्ट के वाप उनीस सोदर्स में जलाया कोन है वह पला नहीं रही होगी तब तो गया ना मैं कहा रहा हूं कि उस मदरसे का पहला दिन मैंने के रिपोर्टिंग किया ठीक है मैं जैसी मदरसे के अंदर गया तीन पुलिस कर्मी आते हैं मुझे लगा शायद यहीं के होंगे मैंने गाड से पूछा अब मैं गाड से बातशीत भी क्या मनजर था गाड ने कहा कि मैं गेट के पास खड़ा था या अंदर में कहीं खड़ा थ अचानक से 1500-200 की संख्या में भीड आता है और सबके हाथ में गमचा भगवा गमचा और उसकी बाद पिट्रॉल बम हाथ में तलवार और दनादन मारने चले बम मार रहे थे अब वो दोसर की भीड में कहिला बंद क्या करेगा आप भी भाग जाएगा हम भी भाग जाएंग और वहां पुलिस कर्मी नहीं जब आपको पता है कि हर अब हर साल पूरे देश में देखा जहांगीर पूरी में हुआ वही शोबायातरा के दौरान तो आपको दूसरे राज से सीख लेना चाहिए कि शोबायातरा में पत्थर चलता है और उसके बाद फिर दंगा होता है त जो आठारा साल के भी नहीं होते हैं तो दंगा भड़काते हैं उसको आईस आईपीएस बनना है इसको खत्रा है मुसलमान से चोटा जात का जो लड़का सब है पासवान है यादव है सबसे दो ही जात का लोग वहां दंगा में शामिल है जो हमला किया है तो यह लोग यही क पुलिस के नाम पर समझे कि पुटला खड़ा था लोग कह रहे थे मुसलिम भी वह से कर रहे थे बिलकुल और दूसरा गुजरात बनाने की कोशिश तो यह थे हमारे साथ अमान मलिक जो बहाद शरीफ में चार दिन रहकर के आये हैं गिराउन जिरो पर थे रिपोर्टिंग किया इन्होंने देखा जो बसें जली थी वो बस का इस्ट्रक्शर नहीं था वो इंसानियत जलाई गई थी सत्ता में जो बैठे हुए लोग हैं अपने आपको सेकुलर सरकार कहते हैं कहा जाता है कि जब बहार शरीफ में दंगा होता लालू परशाद यादब यहां से चले गया होता बिहार में तो आज आग फैल गए होता दंगा भड़क गया होता लेकिन 4500 किताबे थी उसमें 110 साल पुराना मदरसा बिहार बोट का मदरसा है वो वक्त बोट की परपटी है सरकार की परपटी है इफ्तार में दावत में खुजूर खाएंगे सवाल उठेगा जिस कॉमिनिटी ने आपको 100% वोट दिया जिस मुसलमान ने लालु यादब पर आंख बंद करके भरोसा किया उसकी मस्जिदे जला दी गए उसके मदरसे जला दिये गए और यह आपके राज में जला है बीजेपी के राज में जलता तो कोई बात होती सवाल सोशल मीडिया भी भी उठ रहे हैं कि अडवानी जैसे लोगों को लालु यादब में गिरफतार कर लिया और इनके पुद्र से एक दंगा नहीं रुपता है तो सवाल का है को का है मुसलमान आपको वोट देगा यह सारी हकिकत बिहार शरीफ के आस्यों में है रमजान में है जो विक्ति भागवान किसी को मारने की बात कहता है अलमा अकबाल बहुत बड़े शायर गुजरें जिन्हों ने लिखा सारे जहां से अच्छा हिंदूस्ता हमारा उन्होंने इसी लाइन में कहा है कि हराम के वजूद से हिंदूस्ता को नाज एहले नजर समझते हैं उनको इमाम हिंद जिनको इमाम हिंद समझा जाएगा उनके अनुयाई यही तरवार और कट्टा लेकर निकलेंगे और बस्तिया जला देंगे आग लगा देंगे और उसमें मीडिया का एक बड़ा रोल बड़ा किरदार कि आप बताईए कि दंगा भड़का दिया बड़े बड़े चैनल के प कोई मजब नहीं है उसका मजब सिर्फ इतना है कि एसी में बैठे हुए निते नेता लोग जो है वो देखे कि ठेला पर जो बाप सुबह सवेरे खीचता है सब्जी आज उसका बेटा जेल में है दंगा भड़काया किसी और ने कहा उसको तुम जाकर के गाली दो एक कॉम्म के पीछे है यह परमपरा यूँ ही चल रही है इनसानियत बचे न बचे सत्ता बची हुए यही उनके लिए काफी